बोलिए स्री कृष्ण कनहया लाल कीजे, स्री सत्गुरु महराज कीजे, स्री प्रानात प्यारे कीजे, सर्वे संदर साथ कीजे श्री सत्गुरु जी ने लगाये, श्री सत्गुरु जी ने लगाये निजधाम अखंड के मेले, स्री सत्गुरु जी ने लगाये निजधाम अखंड के मेले, चरणों में आ कर देखो छूट जाएंगे जूठे जमेले, चरणों में आ कर देखो छूट जाएंगे जूठे जमेले, स्री सत्गुरु जी ने लगाये श्री सत्गुरु जी ने लगाये, निजधाम अखंड के मेले आए सत्गुरु बनके पियाजी, लाए धाम से आब हयाती आए सत्गुरु बनके पियाजी, लाए धाम से आब हयाती अपने हाथों दे रहे हैं, अपने हाथों दे रहे हैं, मस्ती भरे मस्त पियाले, श्री सत्गुरु जी ने लगाये निजधाम अखंड के मेले, चरणों में आ कर देखो छूट जाएंगे जूठे जमेले, स्री सत्गुरु जी ने लगाये निजनाम नूर बरसाया, प्रेम सेवा में जीना सिखाया उनकी हस्ती क्या कहिये, उनकी हस्ती क्या कहिये जो हो जाते इनके हवाले, शिर्सत गुरु जी ने लगाये श्री सत्गुरु जी ने लगाये, निजधाम अखंड के मेले हृदया में प्रेम का सागर, लेके बैठे हैं साथ में आकर हिर्दय में प्रेम का सागर, लेके बैठे हैं साथ में आकर सत्गुरु जीन को अपना ले, वे तो होते हैं सबसे निराले स्री सत्गुरु जी ने लगाये, श्री सत्गुरु जी ने लगाये निजधाम अखंड के मेले, चरणों में आकर देखो छूट जाएंगे जूटे जमेले, स्री सत्गुरु जी ने लगाये साथ जी कोई संशे न लाना, दर्द दिल को इन्ही को सुनाना साथ जी कोई संशे न लाना, दर्द दिल को इन्ही को सुनाना तन मन की जान नहारे रखते हैं सभी को संभाले स्री सत गुरु जी ने लगाए निजधाम आखंड के मेले चरणों में आकर देखो चूट जाएंगे जूठे जमेले चूट जाएंगे जूठे जमेले बोले श्री सत गुरु महराज की जय श्री प्राण ना त्यारे की जय आप सभी श्रद्धासुमन वधर्म प्राण धर्म निष्ट सुन्दर साजी को रचिता सखी का रदेसे कोटी कोटी प्रणाव सुन्दर साजी जैसा की हमने श्रवन किया कि किस प्रकार से हमारे धनी श्री सत्गुरु सरूप निजधान का अखंड मेला करने के लिए इस संसार के बीच में अपने सनमंधी इन सर्व आत्माओं को जमा करते हुए इस तार्तम ज्यान के तले लियाते हैं और उसके बार जो चरणों में आकर के इस मेले को समीप से देखते हैं अत्यांत पास से देख पाते हैं और इस मेले के अंदर शामिल भी हो पाते हैं उनके लिए कहते हैं कि इस जगत के जो सारे बंद, फंद, द्वंद, आदी के अंदर हम सब कोई जकडे हुए हैं ये सब कुछ जूठे जमेले हैं और इन जूठे जमेलों को शिरी सत्गुरु पुस्रुक के चरण की छत्र छायां छुडा देती हैं। इसी विशे में हम सिवा पुजा में भी गान करते हैं। काल कर्म भव दुख से तुम ही छुडाव अनहार। परमहंस पद देत हो क्षर अक्षर के पार। यही सत्गुरु हैं जो यहां के काल से छुडाने वाले हैं। यहां के कर्म की जाली जो यह जीव भूथ लेता हैं अपने आपके लिए उससे भी हमको पार लगाने वाले हैं। और इस भवसागर के अंदर आने वाले तरह तरह के दुखा देहिक दैविक और भवतिक संतापों से जो हमें यहां से छुडाते हैं वो छुडावन हार तो केवल स्री सत्गुरू के चरण कमल हैं। इसे लिए स्री प्राणनाजी इस वाणी प्रक्रण के चलते कहते हैं के हे जीव जी तो मिन सत्गुरू के स्री चरणों में आजाओ उनके सानिध्य को प्राप्त करो और सदैव इनके साथ में जुडे रहो तो ही इस भवसागर से तुम छूट पाओगे यह जूठे जमेले त तूट जाएंगे तो प्यारे सुंदर साथ जी आएए स्री राश्यमाजी के पावंचरण कमल में हम वंदना करें अर्जी लगाएं और आज के सत्रकाशु भारंब करें बोली श्री प्राणनाथ प्यारे की जै प्रथम लागूं दो चरण को धनिये नचुडाई ओक्षिना लाक तली लाल एडिया मेरे जीव के एही जीवना इन पावं तले पड़ी रहों धनी नजर खोलो बातून पलना वालू निर्खू नेत्रे मेरे जीव के एही जीवना मेरे जीव के एही जीवना बोल ये श्री सत्गुरु महाराज की जै परमशृद्धिय परमवंदनिय परमादर्णिय गुरुदेव स्री दिंद्याजी महाराज के पावं चरण कमल में अखंड दन्वत प्रेम प्रणाम के साथ सभी संदर साजी को कोटी-कोटी प्रणाम करते हुए आईए संदर साजी आज की इस मजल का शुभारंब करते हैं रे जीवनी के जानिये ए भूलवनी इत भूले सब कोए या रंगर से जो भूलही तिन करडी कसोटी होए काटे चुभी दुख पाईए सहना सके लगार आगी महामती श्री प्राणा जी फुर्माते हैं कि अगर कभी चलते हुए हमारे पेरों में एक काटा चुब जाए जब बहुत चुबता है तब सरीर के अंदर में कैसी एक वेदना हो जाती है क्षण भर के लिए ही क्यों ना हो लेकिन एक छोटा सा काटा ही सही किन्तु हमारे मन स्थिति के अंदर में कितना परिवर्तन करा देता है हमारे शरीर को जब इजा पोंचती है तो एक रियक्शन होता है और हमारे मुह से या तो अपनी मा का स्मरण निकल जाता है या फिर कोई भगत हो तो कहते है भगवान इस प्रकार से किसी का भी नाम हमारे जिवहा से तुरंत निकल जाता है जब एक छोटा सा काटा भी चुब जाए और उतना सा छोटा सा दुख जब हमसे सहन नहीं हो पाता तब स्री प्राणना जी कहते हैं लगार एक तनिक मात्र दुख को तो सहन नहीं कर सकते हो आगे स्री जी फुर्मा रहे है पर होत है मोहे अचम्भा इसी बात से मैं अचम्भित हूँ इसी बात से मैं आस्चर्य में पढ़ जाता हूँ कि जिनके द्वारा एक काटा चुबने का भय भी डर्ब काटा चुबने का दर्द भी उनको इतना भय दे जाता है एक क्यों सहसी जम मार तो फिर ऐसे कोई व्यक्ति जिनका इतना भी मनोबल नहीं है वो जम की मार को कैसे भला सहन करेंगे जब शुकदेव मनी वर्णन कर रहे थी कि 84 नरक कुंडा आई हुए है उन 84 नरक कुंड का वर्णन करते हुए 56 नरक कुंड तो बिना सुने ही परिक्षित राजा ने छोड़ दिये थे क्योंकि उन नरक लोकों के अंतर की जो यातना है वो इतनी कठिन है ऐसी कठोर यातना उस जीव को दी जाती है ऐसा दंड उसको अपने कुप कर्मों के लिए दिया जाता है कि जिसको श्रवण करते हुए भी राजा परिक्षित जैसे वो कोई मामूली इंसान तो है ने वे स्वयम भी अन्य को पनिश करने वाले दंडित करने वाले राजा है परन्तो ऐसे राजा परिक्षित के अंदर में भी इतना डर उत्पन्ण हो गया जब उसने महजु नर्क लोकों का वर्णन श्रवण किया उसने यातना तो भोगी नहीं थी केवल सुन रहा था किन्तो एक के बाद एक, एक के बाद एक, जैसे जैसे वो नर्क लोकों का वर्णन सुनता गया, एक एक नर्क कुंड की यातना दुसरे से बयंकर होती जा रही थी, और ऐसे में वो और ज़्यादा सुन नहीं सका, केवल 28 नर्क कुंडों का वर्णन उसने स्रवन किया, इससे अ अंदर ही इतनी शक्ति हैं कि वह हमारे मन को कम पमान कर देता हैं, हमारे शरीर से पसिने छूट जाते हैं और हम उसको सुन भी नहीं पाते हैं, तो अगर हम विचार करके देखें कि अगर कभी उन में से एक नर्ककुंड की यातना को भी जेलना पड़े, दुख उठाना तो भला कोई कैसे उठाएगा? इसलिए काते हैं कि वहाँ जो जमराज है, वो वहाँ पर तमोगुनी सुरुप ले करके, उन सभी जीवों को चोट पहुचाने के हैतू, पनिश्मेंट देने के हैतू, वहाँ तमोगुनी युक्त हो करके, इन सभी जीवों को यातना देता ह क्योंकि उनको दंडित जो किया गया है, इसलिए उन जीवों के पास, जब वे नर्क के अंदर में पढ़ जाते हैं, तो यहां के जैसे पाच तत्तों का देह नहीं होता। जब तक उसका दंड पुरा नहीं हो जाता। जब वहाँ जमराज अपने 27 स्टन के मुगदल से वार करता है, जीव के सिर के उपर प्रहार करता है, उस समय जैसे तमाटर होता है और उसके उपर एक जोर का पंच मारा जाए, तो वह छिन भिन्न हो जाता है। ठीक, इसी प्र तो वह शरीर का गुन इस प्रकार का दिया जाएगा, कि जिसके अंदर मृत्यू या समापन नहीं होगा। वह शरीर फिर से जुड जाएगा, और उसी के कारण से है, कि जितनी और यात्नाएं उसको देनी है, वो और भी दी जाएगी, all the sufferings will be given। तो जब तक उसका दंड तक तक उसको उस नर्क के अंदर में पिसा जाएगा, केस त्वचा जासे चर्माई, स्री प्राणा जी वर्णन करते हैं, कि वहाँ पर केस याने के बाल और त्वचा आदी, यह साब कुछ जिसे रिंकल्स आकर कि सिकुड जाते, ऐसे सिकुडन उनमें आजाएगी, लेकिन फिर भी वो जीव जो है, उसमें से छूट नहीं सकेगा, ऐसी भयंकर यातनाओं का वर्णन, स्रीमत भागवत महापुरार के अंदर में स्वेम शुकदेव मुनी ने राजा परिक्षित के आगे सुनाया हुआ है, किन्तु है साथ जी, अगर हम अपनी दृष्टी को खोल कर करके देखें, तो जो जैसे कर्म करता है, वो उसी को भोगता है, हमने जिस किसी कर्म की खेती लगाई है, उसी को हम भोगेंगे, कोई नए कर्म हमको को देने नहीं वाला, ना तो किसी अन्या के कर्म को हम भोगने वाले, जो भी भोगेंगे, जो भी मिलेगा, तो अपने सरीर के मोह के अंदर में पढ़ करके अनुचित कर्म करते हैं वक्ति की और जो सनलगन नहीं होते हैं ऐसे जीवों को महमति शिरीप्राणाजी विचार करते हुए काते अरे मुझे तो आस्चर या लगता है ये कैसे शुरवीर हैं इनको मैं क्या कहूं इनको तो गोर्ड मेडल देना चाहिए कि जो इतना सब कुछ जानते समझते हुए भी अपने आँख और कान को मूंद करके बैठे हुए हैं सोचते नहीं कि इसका परिणाम मुझे कहां और किस मात्रा में भुगतना पड़ेगा इसे ये संतों ने एक बहुत उत्तम बात कही हुई है वे कहते हैं कि आप जितनी भी भुक्ति करते हैं कि तो एक और अगर प्रभुभजन करते भी है मान लिजिए और दूसरी और अगर हम अपने मन में कपट को धारन करके अनुचित कारिय करते रते हैं तो फल कहां मिलेग जो जितना फल आपने कमाया है उस भक्ति के द्वारा उस नाम उच्चारण के द्वारा किन्तु कपट का भाव रखने से गलत धारणाये रखने से वो सारा फल यूही हाथ से निकल जाएगा मिट्टी के समान हो जाएगा अगर किसने एक करोड रुपे कमा ही लिए कमा करके अगर उसने खूले में रख दिया बिना सिक्यूरिटी के तब क्या होगा कि दूसरे दिन में वह देखेगा उसे कुछ भी वहाँ पर मिलेगा वापिस से प्राप्त होगा इसी प्रकार से जब भक्ति और साधना के गुनों को हमने अपनाया लेकिन उसके बाद अगर कपट छल आधी को मन में रखे हुए रते हैं तो वो हमारी कमाई को दिमक की भाती चाट जाते हैं और इतना ही नहीं अगर उस कमाई हुए धन को खुले में छोड़ दिया तो कूसंगत हैं वो कूसंगत आकर के उसमें लूट मचा लेती हैं इसलिए हे साधक आत्माओं संत जन करतें गुरुजन करते हैं कि जब कभी साधना करें भक्ति करें तो कैसे करना है छिप के साहिब कीजिए याद खासल खासल नजी की स्वाद ऐसे उस साधना को किजिए कि जिसके द्वारा जो छिपी हुई साधना का छिपा हुआ गुहिय फल आपने प्राप्त आप प्राप्त कर सकेंगे अन्यथा वो संगत होने के कारण उस सारा फल अपने हाथों से निकल जाएगा कमाना मात्र जरूरी नहीं है कमाई हुए धन की सनरक्षर कैसे करनी है वो भी उतना ही जरूरी है इसलिए की हुई भक्ति के द्वारा की हुई नामच्चारण के द्वारा जो फल हमने पाया है उसे ये माया रुपी चोर न चुरा के ले जाए अत्वा कू संगती इसे पूरी तरह से नियून न कर दे इस बात की भी हमें बहुत खेर करनी चाहिए है सुन्दर साजी स्री प्राहना जी इसलिए कह रहे है कि जब एक छोटा सा दुप्तोया सहन नहीं किया जाता तो अचन भा लगता है कि ऐसे कर्म क्यूं करते होंगे जिन कर्मों का ये फल है कि अंतिम में जा करके वहां यातना को भोगना पड़ेगा तब कितनी मुश्किले होंगी इसका विचार तो करिये इसलिए धनी स्री प्राहना जी बारं बार हम को सतर्क करते हैं कि हे साथ जी उस जम मार से हमें तो बचना ही है हमें तो तार्तम का मार्ग दिया है परंतो ये उन सादकों के लिए कहा जा रहा है जो कि अध्यात्म के अंदर पग रखना ही नहीं चाते हैं जो भक्ति मार्ग के अंदर उसकी विशष्टा को बिना जाने ही उस भक्ती से दूर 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 रहना चाते हैं तो समझे कि जो भी करोगे उसका फल कहां और कैसे आपको मिलने वाला है इन गफलत के घर में पड़ेगी बड़ी अगिन ये घर तो घर ही है However, it is a temporary abode ये कोई permanent घर नहीं दिया गया है ये शरी रूपी जो घर कहा हुआ है ये कैसा है गफलत का घर है अगर यहाँ पर हमने mindfulness को practice नहीं किया अगर मन लगा कर सचेत हो करके नहीं जीए कब इसी घर के अंदर ऐसी अगनी का सामना करेंगे कि यहाँ सरीर में रहते हुए भी अगनी का सामना करोगे और यही अगनी और बड़ी अगनी में ले जा करके छोड़ेगी इसलिए स्री प्राणना जी बारंबार सतर्क कर रहे हैं कि साथ जी ये गफलत का घर है be cautious, be alert मेरे ये जिम्मिदारी है कि मैं आप सभी को यहाँ सचेत करूँ और सचेत करते हुए सर्व प्रथम स्री प्राणना जी उस जीव को संबोधित करते हैं किन्तु हम भी इस तार्तम ज्यान को ग्रहन करके विवेक बुद्धी के आश्रय से हम भी अपने उस जीव को समझा रहे हैं कि हे जीव जी ये घर में तो तुम इस समय में हो लेकिन ये गफलत का घर है अगर आपने यहाँ पर भूलन का आश्रय लिया तो आप अवश्य अगनी के अंदर में पढ़ जाएंगे और यहाँ अगनी कही जाए तो काम, क्रोध, लोग, मोह की अगनी है इस जीवन को सही दिशा जो यदि हम नहीं देते कि जीवन क्यों मिना यह मनुश्यतन कौम से साधना करने के लिए प्राप्त हुआ है किस तरह की तपस करनी है इसके अंदर अगर इस विश्य में जो सचे थम नहीं हो जाते हैं तो साथ जी, गफलत में पढ़ना यह तो इसका दूसरा ओप्शन है ही और इस दूसरे ओप्शन को सब कोई एक्सरसाइस कर ही रहे है जो तार्तम के द्वारा जो शास्त्र और संत बाणियों के द्वारा समझ पाते हैं वो जानेंगे कि यहाँ पर जो काम, क्रोद, लोब, मोह, आदी की अग्मी जल रही है वो कितने भयंकर है संत तुलसिदास जी इसके विशे में एक बड़े संदर दोहे में कहते हैं काम, क्रोद, मद, लोब, की यह कामनाई the various desires and aspirations that we have क्रोद, यानि के जो एंगर है बिना काम, बिना मतलब का जब हम करते हैं इसी प्रकार से मद, जिसकी चर्चा हमने पहले की के कईयों प्रकार के मद हैं कईयों प्रकार के नशे हम पे चड़ जाते हैं सवार हो जाते हैं कभी राज मद हैं कभी अपने स्टैटस को लेकर मद हैं कभी अपने धन को लेकर के मद हैं तो कभी योवन अवस्था का मद हैं ऐसे ऐसे कईो प्रकार के मद के अंदर वो मनुश्य जीता रहता है, बिना ये समझे के वास्तविक्ता क्या है? पुना काते हैं लोब की, जो लोब का ग्रीड का जो गुन है, देखो अपने लिए जब हम कमा रहे हैं, वो उचित है और वो करना भी चाहिए, लेकिन अगर ये ही लोब में परिवर्तित हो जाएं, केवल संग्रह करके अक्यूमेलेशन की बुद्धी में आ जाएं, तो वह गलत होगा, संग्रह कीजी अपने जीवन को जीने के लिए अच्छी प्रकार से जीने के लिए वो संग्रह करना भी उचिती है, किम्तु ऐसा संग्रह न कीजिए, जैसे हम वो सेट की कहानी में सुनते आए हैं, के मेरी इत्तालिस पिड़ी को तो मैं खाना पहुचा सकता हूँ, लेकिन बयालिस भी पिड़ी क्या खाएगी, वो मुझे नहीं पता, इतना अक्यूमिलेट करके आपने क्या हासिल किया, तो इस प्रकार से धनी करते हैं, यहां संत तुलसिदास जी अपने दोहे में कह रहे हैं, कि काम क्रोद मद लोभ की एक से एक बड़े विक्राल मगर मच्च की भाती है ये, जो उस जीव को निगलते जा रहे हैं, जो लो मन में खान, जब तक काम क्रोद लोभ मोहमद आदी की, खान आपके मन के अंदर में पड़ी हुई है, खुली हुई है, खान याने हम जिसे माइन्स कहते हैं, जिसके अंदर प्रसस्थ मात्रा के अंदर वा सुर्न प्राप्त होता है, वैसे ही कामक्रोद लोभ मोहमद आदी की जब तक खान हमारे मन के अंदर में है तोलो पंडित मूर्खो तूलसी एक समान जब तक ये खान हमारे अंदर होगी तब तक तूलसी दास जी करते हैं कि हमारे मन की स्थिती चाई हम मूर्खा ही क्यों न कहलाते हो या फिर कोई विद्वान, कोई पंडल से क्यों न कहलाते हूं मन की स्थिती एक समान है It is unmindful, वो गफलत में पड़ा हुआ है ऐसे मन को ले करके वो जीव के उपर छाप पड़ जाती है क्योंकि मन जो अनुभव करता है, वो जीव को पहुंच रहा है मन जैसा देखता है, जैसा अनुभव करता है, अच्छा हो या बुरा हो वो सब जीव के उपर रबौफ हो जाता है और तब जाकर के वह जीव भी इसी प्रकार अच्छा बुरा देखता है तो सोचिए कि इस मनरूप यंत्र के द्वारा इस जीव को कितना आसर है, कितना प्रभाव हो रहा है और अगर ये मन गफलत में पड़ा हुआ है तो जीव भी गफलत में पड़ा है ये जीव जब तक गफलत के घर के अंदर में रहेगा पड़ेगी बड़ी अगिन तब तक वो इनी अगनियों के बीच में बैठा हुआ है, जल रहा है, रात दिन तप रहा है किन्तु कभी-कभी हम जब सुख की प्राप्ति करते हैं तो हमको लगता है कि मुझे संतोश मिल रहा है, इसलिए एक इच्छा पूरी होते न होते दुसरी इच्छा सामने आके खड़ी हो जाती है, उस इच्छा को जब तक पूर्ण करे न करें, तब तक एक और इच्छा सामने आ जाती है multiple इच्छा इस प्रकार से उत्पन होती है, ये अगिन नहीं है तो क्या है सब कोई देखे जलती अपनी अपनी आग हमारे भीतर भी वो अगनी जल ही रहे और सब कोई को वो नजारा दिख भी रहा है किन्तु हे संदर साजी जहरे दृष्टी से नहीं अनुभव के द्वारा आप देखिए कि हर किसी के अंदर में वो ही काम क्रोध आदि की अगनी जल रही है स्री प्रयाना जी कहते हैं हे जीव अब सतर को हो जा गफलत में अगर जो तू पड़ा रहेगा तो अच्छी बात नहीं होगी क्यों? पीछे जब यह सरीर रुपी घर तो छूट जाएगा तब क्या होगा? लाख चौरासी देह में जलसी रात और दिन इससे अधिक मात्रा में इससे ज्यादा क्लेरिट के साथ में और हमको धनी क्या समझाएंगे? क्या प्रबोध करेंगे? क्योंकि जब हम इस सरीर रुपी मकान के अंदर मानते नहीं और इसी कामक्रोध लोग मोह के वश्मे होकर के सारे कर्म करते हैं उसका फल भी भुखतेगा वह जीव तो जब सरीर छूट गया तो चौरासी लाख देह के चक्र में पढ़ना पड़ेगा माइंड इट ये चौरासी लाख स्पेशीज हैं हर एक स्पेशीज के अंदर पुना उसके उप योनिया भी बनी हुई हैं जैसे कुट्टे की एक योनि कहेंगे तो उसमें कयों प्रकार की ब्रीड्स होती हैं ऐसे ही हर पशो हर जाती के साथ हैं भावारत ये है कि मोटा मोटी देखने जाएं तो चौरासी लाख योनियों का जिक्र किया गया है शास्त्रों पुराणों के अंदर में किन्तु उनके अंदर छिपे हुए जो अलग-अलग प्रकार के सब टाइप्स हैं वो और अनंत हैं अब इनमे एक बार जी अगर इस साइकल के अंदर पढ़ जाए तो रोटेशन होते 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 वो कईयों स्पेशीज में से पास होगा और एक-एक स्पेशीज के अंदर कईयों प्रकार के शरीर को वो धारण करेगा ऐसे में वो चोरासी लाक योनियों से कव पसार होगा तभी धनी कहते हैं जल सी रात और दिन यहां पर तो एक मनुश्य तन के अंदर में जल रहे है किन्तु यहां पर बुद्धी का आश्री तो है सत्गुरु के ज्यान का सामिध्य तो है भूत वर्तमान और भविश्य तिनों ही काल को देखतो सकते हैं किन्तु जब वहां उन योनियों के चकर में पढ़ जाओगे तब तो और भी मुश्किल होगी रात दिन जलते ही रहोगे उस अगनी को बुजाने वाले कोई नहीं है क्योंके उन योनियों के अंदर विवेक बुद्धी नहीं होती आहार, निंद्रा, भय, मेत्व, नम्च, सामान्य में तद पशुभी नराणा धर्म ही एककम अधिकों विशेशों धर्मे नहीं न पशुभी समान यही चार वस्तुए पशुव में और मनुष्य में कॉमन है लेकिन हमारे अंदर इस वकद इस काम, क्रोध, लोग, मोह की अगनी को बुजाने के लिए यहां पर यंत्र दिया हुआ है सास्त्र का अग्ञान, तार्तम का ज्यान, शिरिस्सत्गरू की कृपा है किन्तो हम इस तन में होकर के भी, अगर उन्ही पशुओं की भाती, आहार, निंद्रा, भय और मैथुं के अंदर में रहेंगे तो फिर इस मनुष्यतन को हासिल करने के बाद हमने पाया ही क्या यह तो नर पशु का काम है, देखने में नर है, सोभाव से पशु है इसलिए शास्त्रे एक उधारण देते हैं, एक अन्दा जो एक बहुत विशाल हॉल के अंदर में गूम रहा है और उस बड़े से हॉल में से एक ही दर्वाजा है जो बाहर निकलने के लिए है अन्दे को दिखाई तो देता नहीं, अपने हाथों के आश्रे से वो दिवालों के उपर में हाथ लगाता हुआ जा रहा है और वह देखता है कि दर्वाजा कब आये तो मैं उससे बाहर निकल जाओ परन्तु जब दर्वाजा आया तो सिर्ख खुजलाने लगा और जब सिर्ख को खुजलाने लगा दर्वाजा पास हो गया अब पुना इतने बड़े हॉल का चक्र उसको लगाना ही पड़ेगा ठीक वैसे ही ये मनुश्यतन एक मात्र दर्वाजा है साधना करने के लिए प्राप्त हुआ देह है इस मनुश्यतन के अंदर आ करके सिर्ख खुजलाने लगेंगे अगर विशेरस के अंदर उत्प्रोत हो जाएंगे तो रात दिन उस अगनी के अंदर जो चोरासी लाकियोनी के देह में मिलती है उसे भोगने के लिए तयार रहना पड़ेगा इस जीव को तो कि उसे के करम वही भोगने जा रहा है ऐसे गफलत का देह यह है ऐसी भूल भुलया है इसलिए श्री प्राणा जी सतर्क करते हैं यह देखी अजाड़ी आँखा खोल के अरे यह देह ही पर ब्रह्मा की प्राप्ति भी करा सकता है किन्तो इस समय जब तक आप गफलत में हैं तो यह एक अजाड़ी है उजाड़ करने वाला है जीऊ कहां है उसको कहां से कहां फेकने के काविल हैं यही देह इसलिए तो इस देह को कहा गया कि अजाड़ी है उजाड़ कर देने वाला है याकी तो उल्टी सनंद्द आरे आँखे खोल करके देख है ऴावरे इस सरीर की सनंद माने के जो प्रकार है जो गुन सोभाव है वो तो उल्टा है किस से उल्टा है वो जो अंदर बेठा हुआ चेतनात्मा है उससे इसका सोभाव ठीक विपरित है जैसे वह चेतनात्मा हमें इसा सुख आनंद चाहता है इस हैपिनस परसोनिफाइड परंतु यह शरीर जो दुख का निधान दुख का मूल है इन दोमों का गुनापस्त में कहां मिलने वाला है इसलिए देह और चेतनात्मा के बीच में इतना अंतर है स्री प्राइना जी काते हैं कि इस जीव से हे जीव तेरे से इस देह की सनंद याने के जो प्रकार है वो तो उल्टा है तो इस उल्टे के साथ में क्यों आपने सन्मंद को बानता जा रहा है क्यों इससे नेहडा करता जा रहा है ऐ मोहडा लगावे मिठडा हाँ मीठी माया वललब की ये वललब ने जो माया का जालिया रचा हुआ है उसमेँ शरीर भी एक काम कर रहा है भुलाने का काम कर रहा है इसलिए अत्यन्त मीठा होने के कारण हम मोहीत हो जाते हैं लेकिन ज्यादा मीठा खाने के बाद में क्या होता है, इसका परिणाम नहीं देखते हैं, यहाँ पर जब इतने सारी सुविधाएं, लक्षरीज और प्लेजर्स भोगने के लिए हमको मिलता है, तो हम बड़े आनंदित होते हैं, बड़े ही सुखी होते हैं, परन्तु अगर स विशय के पांचो तत्व हैं, क्योंकि धनी से जो अलग कर दे, विश्टुल्य है, इसमें और कोई दोराई नहीं है, कोई दुसरा लोजिक ही नहीं है, धनी स्री प्रण्ना जी कहते हैं, यह मोह बड़ाई मिठा लगता है, बड़ा ही आकर्शक लगता है, पर बार बार जै पहले बहुत सुकुन देगा, और फिर उतनी ही आग में डाल देगा, इसलिए क्या करना, यह हसत छोड़ो या रोई, जिन करो अंदेशा कोई, स्री जी तो करते ही हैं, हस्ते हस्ते इसको परित्याग कर दीजिए, अन्य था शरीर छुटेगा, तब होते रोते तो छोड़न ही पड़ेगा, कहां यह सब साथ में ले जा पाओगे, समझ बूज के द्वारा, अगर हमारे अंदर वो समझ बूज नहीं है, वो डिस्क्रिमिनेशन के पैसिटी उजागर नहीं हुई है, तो छोड़ी नहीं पाएंगे, अगर कहते हैं कि मैंने छोड़ दिया, तो वो रिन दर्शाजी, स्री प्राणनाजी इस मोह का परिशे कराते हैं कि कितना करशक मोह लगता है, कितना मीठा लग रहा है इस वकत, लेकिन पीछे पड़िये बड़े फंद, यह जिस प्रकार का अभी मोह फंद आपको नजर आ रहा है, उससे कई बड़ा फंद पीछे जाकर के तय प्यार हुआ है, क्योंकि 84 की अगनी में धकेलने का आपको प्रयास यह सरीर करता है, यह भूल भूलवनी करती है, तो जो जीव यहां जागरित नहीं हुआ, वो यह उस बड़े अगनी में जाकर के पड़ जाएगा, Therefore, the best option is, इस वानी को आत्म साथ कीजिये, इस वानी के जरिये नजर खोलिये, बात्मे द्रिष्टी से देखिये, और तब स्री प्राणाजी की यह चोपाई, सांथक नजर आएगी, घर ही में न्यारे रहे, कीजिये अंतर में वास, तब गुणवश्च आपई होवही, गयो तिमीर सबनाश, शरीर रुपी घर के अंदर में रहते रहते ही न्यारे रहे, उस शरीर से मोहात्मक बंधन को न बांद करके, न्यारे अलग हो करके रहना, इसे एक उपकरन का दरजा दे करके रहना, न की मोहित हो करके जाना, किजिए अंतर में वास उस अंतर में बैठे हुए चेतन आत्मा रुप से वास किजिए पहले सुयं को मैं शरीर हूँ ये भाव परित्याग करके मैं वह चेतन आत्मा हूँ सचिदानंद गुन युक्त हूँ इस भाव को ले करके जो यदि हम चलते हैं तब क्या होगा तब गुण वश आपई हो गई जो तीन गुण की भवरी मिरंतर हमको डुबा रही है फिरा रही है वही गुण आपई सुयं के वश में अपने आप ही हो जाएंगे क्यूकि उस चेतन आत्मा की जो शक्ति है वह उतरोतर बढ़ चुकी है अब गुण के प्रभाव में नहीं गुण उसके प्रभाव में है Slowly and steadily gradually this change will take place पर शुरुआ तो कहीं से करें तब धनी कहते हैं गयो तीमीर सबनाश जब इस प्रकार से वह जीव चलता है अपने आप को चेतन आत्मा की दृष्टी से देखता हुआ जब चलता है तब जो अंदर में अहमकार या तिमीर ही घोर अंधकार है वो नाश हो जाता है इसलिए तो यह ग्ञान का मार्ग देते हैं तो साथ जी कुल मिला करके एक ही बात है कि श्री सत्गुरु जो यहां धाम का मेला करने के लिए आए है उनके स्री चरणों को पकड़िये उनके ज्ञान के सानिध्य में जा करके बातनी दृष्टी को खोलिये और इसी के द्वारा जो आगे का मार्द है वो खुलने लग जाएगा इसके बिना गफलत में रहोगे इस यूर अनमाइंड फुल तो फिर चोरासी का चकर फिरा तो तैयार है ही है अब किस ओर जाना कैसे बचपाना ये हमारे हाथों में है ऐसे अनमौल मनुष्य तन रूपी रत्न को अगर यूई मिट्टी के कोड़े के भाव में गवा दिया हमने तो बड़ा ही अफसोस करने की बेला होगी इसलिए धनी बार बार सतर्क करते हैं और हम उनकी वानी को हरदे से कौमल हरदे करते हुए आत्मसात करते हैं तो आईए प्यारी संदर साजी आज की मजल को यहां पर विराम देते हुए इन्ही वच्णों को हम हरदे आंगम करते हैं ए देखिय जाड़ी आखा खोल के याकी तो उल्टी सनंध ए मोहडा लगावे मीठडा पीछे पढ़िये बड़े फंद बोलिये स्री कृष्ण कनहया लाल कीजे स्री सत्गुरु महराज कीजे स्री प्राणात प्यारे कीजे समस्त सुन्दर साथ कीजे बोल बोल पंजेवाले कीजे प्रों संमन्स थरशाँति में सम्स्टों प्रत म 타्री कीजे भी ड्राणाल व्ल्टी